नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट पर लगातार फ्लाइट कैंसिल होने का सिलसिला जारी है और हर एक दो दिन पर फ्लाइट कैंसिल हो रही है और सो, आज सोमवार को चारों फ्लाइट फिर से कैंसिल हो गई। मुंबई की फ़्लाइट कैंसिल हुई, अहमदाबाद की फ़्लाइट कैंसिल हुई, दिल्ली की फ़्लाइट कैंसिल हुई और बेंगलुरु की फ़्लाइट कैंसिल हुई। और ये सारी फ़्लाइट इसलिए कैंसिल हो रही है क्योंकि दरभंगा एयरपोर्ट पर इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम अवेलेबल नहीं है और दरभंगा एयरपोर्ट पर इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम कब होगा इंस्टॉल, कब यहाँ पर आ, सारी व्यवस्थाएं होंगी, ये फ़िलहाल कहना मुश्किल है। लेकिन इसका खामियाजा स्थानीय यात्री इसको भुगत रहे हैं और जो मुंबई के जो महानगरों के लिए यहाँ से टिकट कटा रहे हैं उनको जो है भटकना पड़ रहा है। तो कुछ स्थिति ये है। लेकिन अब जो इससे भी आगे की खबर ये है कि दरभंगा एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाने के लिए जो स्थानीय सांसद गोपाल जी ठाकुर, उन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है और लगातार वो अधिकारियों से मिल रहे हैं। अभी पिछले दिनों दरभंगा एयरपोर्ट पर उन्होंने अधिकारियों से मुलाकात की थी, लेकिन अब वो दिल्ली में जा कर के एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष से उन्होंने बैठ करके चर्चा की है और दरभंगा में एयरपोर्ट को देखने के लिए प्लानिंग और टेक्निकल टीम यहां पर आए, इसके लिए उन्होंने आश्वासन लिया है। और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से ये कहा गया है कि जल्द ही एक प्लानिंग और टेक्निकल टीम उनकी वहां जाएगी और देखेगी कि अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाने के लिए वहां पर क्या-क्या गुंजाइश हो सकती है और कैसे इसको बड़ा और भव्य एयरपोर्ट बनाया जा सकता है। तो इस तरीके से इन्होंने ट्विटर पर तस्वीर साझा की है और नक्शा भी देखा है अधिकारियों के साथ बैठ करके कि इसको एक्सपैंड किस हिसाब से किया जा सकता है और इसमें कमी कहाँ कहाँ पर है। और साथ के साथ गोपाल जी ठाकुर ने ट्वीट करते हुए ये लिखा है कि आज दिल्ली में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष श्री अरविंद सिंह से उन्होंने मुलाकात की और बैठक में दरभंगा एयरपोर्ट से संबंधित विभिन्न विषयों पर चर्चा हुई। बैठक में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष और ईडी प्लानिंग श्रीमती संगीता माही जी भी मौजूद रही। ईडी प्लानिंग जो है श्रीमती संगीता माही जी का मौजूद होना बड़ी चीज़ है क्योंकि इनके द्वारा ही सारी चीज़ें टीम तैयार की जाएगी। और ये आश्वासन दिया है अध्यक्ष ने अरविंद सिंह ने कि दरभंगा को अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाने के लिए जल्द ही टेक्निकल और प्लानिंग की एक टीम दरभंगा जाएगी। तो ये बहुत खूब बड़ी बात है कि ये टीम जल्दी आएगी और इस सारी समस्याओं को देखेगी कैसे अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के रूप में दरभंगा को विकसित किया जा सकता है और अभी जो समस्याएं हैं उसे कैसे दूर किया जा सकता है। आपको हमने बताया कि लगातार प्रयास कर रहे हैं गोपाल जी ठाकुर इसको लेकर के, लेकिन अभी भी जो मेन मसला फंसा हुआ वो आईएलएस यानी इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम का है, उसे लगाना होगा तभी यहाँ पर फ्लाइट सुचारू हो सकती है। बाकी समस्याओं में बाकी समस्याएं दूर हो सकती हैं, लेकिन अभी जो अर्जेंट नीड है वो आईएलएस या डीवीओआर जो है, जो सिस्टम होता है जो कम विजिबिलिटी में उड़ान की लैंडिंग और टेक ऑफ संभव हो पाती है, उसके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। और उसको लेकर के क्या चल रहा है अंदर खाने ये कुछ पता नहीं है, लेकिन फ़िलहाल जो टेंडर जारी हुआ है चार महीने का वक्त दिया गया है। चार महीने में तो मौसम सामान्य एक दो हो ही जाएगा, लेकिन ये सीज़न तो गया ही है। अब उम्मीद यही है कि अगले सीज़न में ये कोहरे की समस्या में जो है वो विमानों को जो कैंसिल नहीं करना पड़ेगा और लोगों को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर टेक्निकल टीम आती है तो दरभंगा एयरपोर्ट का स्वरूप बदल सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर हूँ, आप देखते हैं Darbhanga Rocks. शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।